नमस्कार, मैं हूं भावना सती और Junoon में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक gardener के काम के बारे में। एक gardener ऐसा व्यक्ति होता है जो garden में खेती करता है और उसकी देखभाल करता है। एक gardener sokiya taur पर या फिर पेशेवर तौर पर घर, किसी व्यावसायिक परिसर या फिर अन्य जगह पर बागवानी का काम करता है। एक gardener के कार्य। एक gardener का सबसे पहला काम होता है सभी पौधों की growth पर निगरानी रखना। इसके बाद पौधों को सही मात्रा और सही ढंग से पानी देना, पौधों को खाद डालना और उनकी कटाई करना। इसके बाद पौधों और झाड़ियों की छटाई करना और आखिर में जो हरियाली युक्त स्पेसेस हैं उन्हें बनाए रखना और रास्ते में किसी भी तरह की गंदगी और या फिर जो मलबा पड़ा रहता है उसे साफ करना। एक gardener के लिए मौजूद जॉब टाइटल्स कुछ इस तरीके से हैं: ground maintenance worker, lead gardener, apartment gardener और ग्राउंड्समैन। अब बताते हैं gardener की जिम्मेदारियां। इनमें सबसे ऊपर आता है garden को बढ़ाना और उसे सुव्यवस्थित बनाए रखना। इसके बाद जो भी पेड़, पौधे, फूल या दूसरे छोटे पौधे हैं उनका पोषण करना। डिगर या फिर जो प्लांट व्हीकल जैसी लाइट machinery है उसका इस्तेमाल करना। गार्डनिंग से जुड़े जो भी टूल्स और machinery है उनकी service करना। garden को किसी भी तरीके के कचरे से साफ बनाए रखना और आखिर में जो भी गार्डनिंग टूल्स और पौधों की कीमत है उनके बारे में सलाह देना। अब आपको बताते हैं एक gardener की चेकलिस्ट और बेस्ट प्रैक्टिसेस के बारे में। इनमें सबसे ऊपर आता है बागवानी के परिसर को साफ बनाए रखना और वहां से किसी भी तरीके के कचरे और मलबे को हटाना। इसके बाद क्यारियों से खरपतवार को हटाना, घास और जो भी दूसरे पौधे हैं वहां से जो खराब टुकड़े हैं उनको हटाना, बीजारोपण के वक्त घास की छटाई करना और इसके साथ-साथ जब भी आप गार्डनिंग कर रहे होते हैं तो वहाँ पर नई मिट्टी डालना और खुदाई करना ज़रूरी है। घास को उपजाऊ बनाएं, कटिंग करें और बारहमासी पौधों को विभाजित करें। जो भी पेड़ या टहनियाँ हैं उनसे खराब या मृत शाखाओं को हटाएं। अपने गार्डन टूल्स को साफ बनाए रखें और ज़रूरत पड़ने पर उन्हें बदलें। इसके अलावा चार दीवारी को भी साफ बनाए रखें और ज़रूरत पड़ने पर उसे दोबारा पेंट करें। अब बताते हैं एक gardener के लिए ज़रूरी टूल्स और टेक्नोलॉजी के बारे में। तो एक gardener इन टूल्स का इस्तेमाल करता है: हैंड शवल, प्रूनर या फिर clippers, hoe, gardening gloves, spade, fork, wheelbarrow, saw, rake और शवल।
अब वो चीज़ें जो एक gardener को करनी चाहिए और जो नहीं करनी चाहिए। सबसे पहले वो बातें जिनका आपको ध्यान रखना है। तो जब भी आप पौधा लगाएं तो ऐसे कंटेनर चुनें जो काफ़ी बड़े हों और इसके साथ साथ पौधे के जड़ों को बढ़ने की गुंजाइश हो जिनमें। लेकिन हाँ, इतने बड़े कंटेनर भी ना चुन ले कि पौधे की पूरी ग्रोथ के बाद भी कंटेनर में काफ़ी जगह खाली रह जाए। इसके बाद जब भी आप garden में अलग-अलग जगह पर पौधे लगाकर प्रयोग करना चाहते हैं तो इसके लिए कंटेनर का इस्तेमाल करें। जो लंबे पौधे होते हैं उनको सहारे की ज़रूरत पड़ती है, इसके लिए आप स्टिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। मॉर्निंग ग्लोरी या फिर जो टमाटर जैसे पौधे हैं उनको घेरे या फिर जो जाली है उसकी ज़रूरत पड़ती है। इसके बाद पौधे लगाते वक्त आप ड्रेनेज होल का ध्यान ज़रूर दें। कई बार ऐसा होता है कि जो डेकोरेटिव गमले होते हैं उनमें ड्रेनेज होल नहीं होता। ऐसे में आप या तो खुद एक ड्रेनेज होल बना सकते हैं या फिर जो बड़े डेकोरेटिव गमले हैं उनमें एक छोटा गमला लगाकर प्लांट कर सकते हैं। और आखिर में बीज लगाते वक्त गहराई का ध्यान ज़रूर रखें। अब वो चीज़ें जो आपको नहीं करनी है, garden से मिट्टी उठाकर सीधे तौर पर इस्तेमाल ना करें। ऐसा करना बहुत आसान लग सकता है, लेकिन जो गमले वाले पौधे होते हैं उन्हें ड्रेनेज की ज़रूरत पड़ती है। सख्त मिट्टी को सीधे तौर पर गमले में इस्तेमाल ना करें। जो सख्त मिट्टी होती है उसमें जड़ें निकलने में मुश्किल आती है, वहीं जो नर्म और ढीली मिट्टी होती है उसमें जड़ें आसानी से निकलती हैं। पौधों को रात में पानी ना दें। गर्मी और नमी की वजह से पौधों में फंगस लग सकती है। इसके साथ साथ जब भी आप पौधे लगा रहे होते हैं तो जो पौधों की रोशनी की ज़रूरत होती है उसको नज़रअंदाज बिल्कुल भी ना करें। पौधों को बढ़ने के लिए धूप की ज़रूरत होती है, लेकिन हर पौधा अलग-अलग होता है, इसलिए ये ध्यान दें कि किस पौधे को कितनी धूप की ज़रूरत होती है। और आखिर में जो भी आपके गमले हैं उन पर गीली घास की एक परत ज़रूर रखें। इसकी वजह से उनमें नमी बनी रहेगी और साथ ही गर्मी में खरपतवार लगने से बचाने में मदद मिलेगी। Thank you so much ये वीडियो देखने के लिए, और मैं आशा करती हूँ कि ये जानकारी आपके काम आएगी।